मित्रों, सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। यहाँ हम बात करेंगे केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की। उन्होंने CBSE ने जो है इस बार पाठ्यक्रम को बदल दिया है 2024 और 25 सत्र के लिए। तो उसमें किस किस क्लासेस के बदलाव किए हैं, आइए उस पर देखते हैं। नोटिफिकेशन जारी किया है और कहा है कि ये 30 मार्च को अपलोड कर दिया जाएगा नया सिलेबस। लेकिन कुछ स्कूलों कॉलेजेस में जो है ये आप सेशन स्टार्ट हो गया है, कुछ लोगों ने बुक्स कंसिडर कर ली होंगी, खरीद ली होंगी, क्या अब उन्हें दोबारा किताबें खरीदनी पड़ेंगी? तो आइए देखते हैं, पूरी डिटेल को समझते हैं। देखिए, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और इसी वेबसाइट पर आपको मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए जो ट्वेंटी नाइन्थ करके यहाँ पर देखिए मार्च में एक सर्कुलर जारी किया गया। इस सर्कुलर को जब आप डाउनलोड करेंगे तो इसमें नोटिफिकेशन के तौर पर आपको चीज़ें यहाँ पर मिलेंगी और यहाँ से आप इसे देख पाएंगे कि किन किन क्लासेस का जो है सिलेबस यहाँ पर जो है आ, किया गया है, अपडेट किया गया है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की तरफ से जो है 22 मार्च को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया और इसमें बताया गया कि जो क्लास जो है क्लास थर्ड और क्लास सिक्स जो है उसके सिलेबस में परिवर्तन किया गया है। तो यहाँ पर करिकुलम जो पब्लिश करेगी वो एनसीईआरटी करेगी, यानी क्लास जो है आपका जो थर्ड क्लास है और जो क्लास जो है सिक्स है, यानी तीसरी कक्षा और जो है छठी कक्षा में जो है बदलाव किया गया है। तो ये चीज़ें आप देख लीजिए। और CBSE provide the annual curriculum for the class ninth and twelfth. तो यहाँ पर नाइन्थ और ट्वेल्थ का भी करिकुलम जो है प्रोवाइड करा दिया गया है। Academic content, syllabus, examinations, learning outcomes and pedagogical practices and assessment guideline. तो ये भी चीज़ें क्लियर कर दी गई हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे कि फ्रेमवर्क है, यानी national curriculum framework of school education 2023 by CBSE school, ये भी चीज़ें यहाँ पर क्लियर कर दी गई हैं। तो जो यहाँ पर सेशन जो कहा गया कि करिकुलम जो लागू होगा वो आपका there will be no change in curriculum and text book for other classes for the academic year 2024-25। आज जो है यहाँ 1 अप्रैल से जो शुरू हो रहा है सत्र, उसमें सेशन में सिर्फ क्लास थर्ड और क्लास सिक्स दो ही का सिलेबस चेंज किया गया है। इसके अलावा किसी भी क्लास का जो है करिकुलम यानी सिलेबस चेंज नहीं किया गया। वही एज it is book चलेंगी जो लास्ट ईयर थी, वही इस साल भी पढ़ाई जाएंगी। केवल इन दो क्लासेस में जो है बदलाव CBSE बोर्ड में किया गया है। तो ये चीज़ें हैं। और इन्होंने कहा कि जो एकेडमिक ईयर है, जो भी यहाँ पर सिलेबस अगर आप देखना चाहते हैं क्लास नाइन्थ का और ट्वेल्थ का, तो यहाँ पर आपको इस पर्टिकुलर साइट पर मिल जाएगा। तो आइए हम आपको ये भी चीज़ें दिखा देते हैं साथ साथ में। देखिए, हम इसके होम पेज पर आ गए हैं इस पर्टिकुलर वेबसाइट के, और यहाँ पर आप आएंगे तो इस जगह पर देखेंगे करिकुलम आपको दिख रहा होगा। इससे जब आप टिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का दिखेगा, सत्र वाइज दिखेगा। तो यहाँ जब सत्र वाइज दिखेगा तो इसमें सबसे ऊपर आपको 2024 और 25 का दिख रहा है। इसे आपको ओके करना होगा। जैसे ही आप इसे ओके करेंगे तो देखिए आपके सामने सेकेंडरी करिकुलम, नाइन्थ और टेंथ का और सीनियर सेकेंडरी करिकुलम जो है कक्षा ग्यारह और बारह का है। तो यहाँ आप जो भी चाहेंगे वो देख सकते हैं। इसको जब टिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर लैंग्वेजेस का सारा एक साथ है, मेन सब्जेक्ट्स का एक साथ है, अदर एकेडमिक इलेक्टिव एक्टिविटीज़ का है और यहाँ पर सब्जेक्ट इंटरनल असेसमेंट का। इसी तरीके से यहाँ पर आप देखेंगे तो ट्वेल्थ का भी आपको लैंग्वेज ग्रुप अब में मिलेगा और ग्रुप यानी जो एकेडमिक है उनके सब्जेक्ट्स का मिलेगा। तो यहाँ पर अगर हम देख लें मेन सब्जेक्ट्स में या लैंग्वेज में देखें तो लैंग्वेज में आपको देखिए सारी यहाँ पर मिल जाएंगी। आप किसी एक को करना चाहें, जिसको भी आप देखना चाहते हैं वो सभी का देख सकते हैं। यहाँ पर संस्कृत है, रशियन है, राई है, नेपाली है, कश्मीरी है, हिंदी कोर्स ए, कोर्स बी, आप जिसका भी देखना चाहें उसका सिलेबस यहाँ से आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पर, और उसी तरीके से आप यहाँ पर नीचे देखिए, नीचे आपको मिलेगा मेन सब्जेक्ट्स में भी आप यहाँ पर देख मैथ, साइंस, सोशल साइंस और ये हिंदी और ये सभी तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये देखिए जैसे हमने यहाँ पर मैथ्स का डाउनलोड किया तो मैथ्स का आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए ये क्लास जो है नाइन्थ और टेंथ का सेशन दो हज़ार चौबीस और पच्चीस का यहाँ पर आपको सिलेबस के टर्म्स में यहाँ चीज़ें आप प्रोवाइड कराई गई हैं। तो ये चीज़ें आप देख सकते हैं किस सेक्शन से कौन सा सेक्शन आएगा, कितने नंबर का होगा, नाइन्थ में टेन ट्वेंटी इस तरीके से टोटल एट्टी मार्क्स के क्वेश्चंस पेपर आपका एनुअल एग्जाम में होता है। तो रियल नंबर से क्या क्या आपको पढ़ना है, फिर अलजेब्रा से क्या क्या पढ़ना है, फिर इस तरह लीनियर इक्वेशन से क्या पढ़ना है और ज्योमेट्री से कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से क्या पढ़ना है, लाइन एंड एंगल्स, ट्रायंगल, इस तरीके से क्वाड्रिलेटरल, सर्किल और यहाँ पर मेंसुरेशंस में area, surface area and volume, इस तरीके से स्टैटिस्टिक्स, इस तरीके से आप देख सकते हैं। फिर क्लास जो है यहाँ पर आप देखिए जो है नाइन्थ का यहाँ पर दिया गया, तो नाइन्थ में आप तीन घंटे का होगा। तो ये पूरा का पूरा पेपर पैटर्न्स और सारी चीज़ें यहाँ पर एट्टी मार्क्स का रहेगा और ये इंटरनल असेसमेंट बीस मार्क्स का रहेगा। फिर उसके बाद क्लास टेंथ का आप देख सकते हैं कौन कौन से रियल नंबर सिस्टम में क्या क्या आपको पढ़ना है और इसी के पैटर्न पर ही आपको आ, क्लासेस में पढ़ना होता है, अपना सिलेबस को तैयार करना होता है। इसी के बेस पर जो है आपका आ, बोर्ड एग्ज़ाम होता है। इसी तरीके से आप यहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं आ, क्ला, क्लास नाइन्थ, टेंथ, एलेवेंथ और ट्वेल्थ के सभी सब्जेक्ट्स का। इसी के थ्रू आपको पढ़ाई करनी होती है। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।